नमस्ते दोस्तों, A R S study point channel पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए सामान्य ज्ञान के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह लेकर आए हैं, जो कि आपके आने वाले परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप पहले का वीडियो नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप देख सकते हैं। इसके साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Fb Group और Telegram channel का लिंक दिया हुआ है, आप ज्वाइन कर लें। वीडियो लास्ट तक देखें। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। आज का मेरा पहला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के निम्न निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूची में दल विदल विरोधी कानून विषयक प्रावधान है? भारत के संविधान की निम्नलिखित में से दसवीं अनुसूची में दल विदल विरोधी कानून विषयक प्रावधान है। इसका आंसर होगा बी, दसवीं अनुसूची। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, संविधान की दसवीं अनुसूची में दल विदल विरोधी कानून विषयक प्रावधान है। यह अनुसूची बानवे संविधान अधिवेशन के द्वारा सन उन्नीस सौ पचासी में जोड़ा गया। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, दूसरी अनुसूची में संवैधानिक पदों के वेतन एवं भत्तों का उल्लेख है। इसके अंतर्गत राष्ट्रपति, राज्यसभा के सभापति, उपसभापति, लोकसभा अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, नियंत्रक, महालेखा परीक्षक, सर्वोच्च एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, राज्यपाल, विधानसभा अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, विधान परिषद के सभापति, उपसभापति के वेतन एवं भत्तों का उल्लेख है। पाँच पांचवी अनुसूची में अनुसूचित जनजातियों तथा अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में उल्लेख है तथा आठवीं अनुसूची में भाषाओं का उल्लेख है। वर्तमान में इस अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है, जबकि मूल संविधान में चौदह भाषाओं का उल्लेख था। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में संघ राज्यों का प्रशासन किसके द्वारा होता है? भारत में संघ राज्यों का प्रशासन राष्ट्रपति के द्वारा होता है। इसका आंसर का बी, राष्ट्रपति द्वारा। ध्यान रखिएगा, संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस एक के अनुसार संसद द्वारा बनाई गई विधि द्वारा यथा अन्यथा उपबंधित के सिवाय प्रत्येक संघ राज्य क्षेत्र का प्रशासन राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवालिक श्रेणी का किस युग में निर्माण हुआ? शिवालिक श्रेणी का निर्माण सेनोजोइक में हुआ। इसका आंसर का बी, सेनोजोइक। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, शिवालिक या बाह्य हिमालय का निर्माण आज से लगभग पाँच से एक दशमलव सात मिलियन वर्ष पूर्व प्लियोसीन अर्थात सेनोजोइक युग में हुआ। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? वित्त विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध अनुच्छेद 117 के अंतर्गत किया गया है। इसका आंसर होगा ए, अनुच्छेद 117। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, अनुच्छेद 119 में संसद में वित्तीय वर्ष संबंधी प्रक्रिया का विधि द्वारा विनियमन है तथा अनुच्छेद 121 में उच्चतम न्यायालय के किसी न्यायाधीश के संबंध में चर्चा निर्बंधन तथा अनुच्छेद 123 में संसद के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यायित करने की राष्ट्रपति की शक्ति का उल्लेख है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कितने राज्य तट रेखा से लगे हैं? भारत में नौ राज्य तट रेखा से लगे हैं। इसका आंसर होगा बी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, भारत के नौ राज्य तट रेखा से लगे हैं। ये राज्य हैं गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एवं पश्चिम बंगाल। सभी सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य गुजरात है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है, परंतु इसकी जनसंख्या कितनी है? भारत का क्षेत्रफल संसार के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है, परंतु इसकी जनसंख्या संपूर्ण जाति का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। इसका आंसर का बी, संपूर्ण मानव जाति का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत जनसंख्या। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, भारत का क्षेत्रफल बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है, जो संसार के समस्त क्षेत्रफल के स्थलीय भाग का लगभग दो दशमलव चार प्रतिशत है। जबकि 2011 का जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या सवा सौ करोड़ है, जो कि विश्व की जनसंख्या का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संविधान स्पष्टतः प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं करता है, किंतु यह आज़ादी अंतर्निहित है अनुच्छेद उन्नीस एक अ में। इसका आंसर होगा ए, अनुच्छेद उन्नीस एक अ में। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, प्रेस की आज़ादी की व्याख्या अनुच्छेद उन्नीस एक अ में अंतर्निहित है। यह अनुच्छेद वाक एक वाक तथा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का वर्णन करता है।
तथा अनुच्छेद एक अ ब में शांतिपूर्वक एवं निरायुध सम्मेलन की स्वतंत्रता की व्यवस्था है तथा अनुच्छेद एक स में संगम या संघ बनाने की स्वतंत्रता की व्यवस्था है तथा अनुच्छेद एक द में भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र अबाध संचारण की स्वतंत्रता की व्यवस्था है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है? निम्नलिखित में से ऑप्शन बी सही सुमेलित है, अर्थात संविधान का चौथा ए भाग मौलिक कर्तव्य। ध्यान रखिएगा दोस्तों, संविधान का दूसरा भाग नागरिकता से, तीसरा भाग मौलिक अधिकार से, चौथा भाग नीति निर्देशक तत्वों से तथा पांचवा भाग संघ से संबंधित है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची किस देश की देन है? भारत के संविधान में सम्मिलित समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया की देन है। इसका आंसर होगा बी। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, भारत के संविधान में समवर्ती सूची को ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। इस सूची में ऐसे विषय शामिल हैं जिन पर केंद्र एवं राज्य दोनों को कानून बनाने का अधिकार है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती? नर्मदा नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, बल्कि यह एस्चुरी का निर्माण करती है। इसका आंसर होगा बी, नर्मदा। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, महानदी छत्तीसगढ़ तथा उड़ीसा अंचल की सबसे बड़ी नदी है। प्राचीन काल में महानदी को चित्रोत्पला कहा जाता था तथा कावेरी नदी कर्नाटक तथा उत्तरी तमिलनाडु में बहने वाली एक सदनीरा नदी है। गोदावरी नदी की लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का विचार किस संविधान से लिया गया है? भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का विचार अमेरिका के संविधान से लिया गया है। इसका आंसर होगा बी, अमेरिका के संविधान से।
भारत के संविधान में मूल अधिकार, न्यायिक पुनरावलोकन, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, महाभियोग आदि अमेरिका से लिया गया है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीली क्रांति किससे संबंधित है? नीली क्रांति मत्स्य पालन से संबंधित है। इसका आंसर होगा बी, मत्स्य पालन। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, नीली क्रांति 1960 के दशक के मध्य से लेकर आज तक का दुनिया भर में जलीय कृषि उद्योग में तीव्र वृद्धि के समय को संदर्भित करती है। एक्वाकल्चर उद्योग प्रति वर्ष 9 प्रतिशत की दर से बढ़ रहा है। 1960 और 1970 के दशक में देखी गई भूमि आधारित कृषि में इसी तरह की आमतौर पर हरित क्रांति के रूप में जाना जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्प्स पर्वत श्रेणी निम्न में से किस देश का हिस्सा नहीं है? अल्प्स पर्वत श्रेणी इंग्लैंड का हिस्सा नहीं है। इसका आंसर होगा बी, इंग्लैंड। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, अल्प्स पर्वत श्रेणी मध्यवर्ती यूरोप में स्थित है। इसका विस्तार फ्रांस, ऑस्ट्रिया, जर्मनी एवं स्विट्जरलैंड में है। इसका सर्वोच्च बिंदु माउंट ब्लैक ब्लैंक है, जिसकी ऊंचाई 4810 मीटर है। आल्प्स पर्वत नवीन मोड़दार पर्वत का प्रमुख उदाहरण है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सागौन तथा साल किसके उत्पाद हैं? सागौन तथा साल उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन के उत्पाद हैं। इसका आंसर होगा बी, उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन। उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ वन मानसूनी वन होते हैं जो भारत, उत्तरी ऑस्ट्रेलिया एवं मध्य अमेरिका के बड़े हिस्सों में पाए जाते हैं तथा उष्णकटि उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन भूमध्य रेखा एवं उष्णकटिबंध के पास पाए जाते हैं। ये क्षेत्र गर्म होते हैं एवं पूरे वर्ष कभी शुष्क नहीं होता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद किसके निर्देशन में हुआ? अकबर के काल में महाभारत का फारसी अनुवाद फैजी के निर्देशन में हुआ। इसका आंसर होगा ए, फैजी। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, महाभारत के फारसी अनुवाद अकबर बादशाह के समय करवाया गया था। पंद्रह सौ चौहत्तर में अकबर ने फतेहपुर सीकरी में अनुवाद घर शुरू किया। इसके साथ अक्टूबर ने अकबर ने राजतरंगिणी, रामायण वगैरह जैसे संस्कृत ग्रंथों को फारसी में अनुवाद करने के लिए हिमायत दी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय चावल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय चावल शोध संस्थान कटक में स्थित है। इसका आंसर होगा ए, कटक। ध्यान रखिएगा दोस्तों, धान के बीज को चावल कहते हैं। यह धान से ऊपर का छिलका हटाने से प्राप्त होता है। चावल का चलन दक्षिण भारत और पूर्वी दक्षिणी भारत में उत्तर भारत से अधिक है। इसे कभी कभार षड्रस भी कहा जाता है। चावल की फसल को धान कहते हैं। बासमती चावल भारत का प्रसिद्ध चावल है, जो विदेशों के निर्यात में भी जो विदेशों में निर्यात भी किया जाता है। केंद्रीय चावल शोध संस्था की स्थापना 1946 में हुई थी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है, उसका कारण क्या है? भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन से इंगित है, इसका कारण है स्थल तथा समुद्र का विभेदी तापन। इसका आंसर का ए, स्थल तथा समुद्र का विभेदी तापन। दोस्तों ध्यान रखिएगा, भारतीय मानसून मौसमी विस्थापन वाला है, जिसकी दिशा छह माह तक जाड़े में अर्थात उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम तथा शेष छह मास तक दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व रहती है। इन मानसूनी हवाओं की उत्पत्ति तापक्रम में भिन्नता के कारण होती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे अंतरिक्ष में कितने तारामंडल हैं? हमारे अंतरिक्ष में नवासी तारामंडल हैं। इसका आंसर है बी, नवासी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन के अनुसार आकाश में कुल नवासी तारामंडल हैं, जिसमें से अधिकांश को दक्षिणी गोलार्ध से ही देखा जा सकता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? अकबर का मकबरा सिकंदरा में स्थित है। इसका आंसर होगा ए, सिकंदरा। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, अकबर का मकबरा सिकंदरा नामक गांव में स्थित है, जिसे सुल्तान सिकंदर लोदी ने अपने नाम पर बसाया था। अकबर ने इसका नाम बहिस्ताबाद रखा था। मकबरे के चारों कोनों पर तीन मंजिला मीनारें हैं। ये मीनारें लाल पत्थर से बनी है, जिन पर संगमरमर का सुंदर काम किया गया है। मकबरे के चारों ओर खूबसूरत बगीचा है, जिसका निर्माण सिकंदर लोदी ने करवाया था। सिकंदरा से आगरा के बीच में अनेक मकबरे हैं और दो कोस मीनार भी है। पांच मंजिला इस मकबरे की खूबसूरती आज भी बरकरार है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम का समकालीन भारतीय राजा कौन था? इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम का समकालीन भारतीय राजा अकबर था। इसका आंसर होगा ए, अकबर। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, एलिजाबेथ प्रथम का जन्म 7 सितंबर 1533 को हुआ था। एलिजाबेथ प्रथम इंग्लैंड और आयरलैंड की महारानी थी, जिनका शासनकाल 17 नवंबर पंद्रह सौ अंठावन से उनकी मृत्यु तक चला। उनकी मृत्यु 26 मार्च 1603 को हुई। यह ब्रिटेन के ट्यूडर राजवंश की पांचवी और आखिरी सम्राट थी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंद की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग किसने किया था? हिंद की जनता के संदर्भ में हिंदू शब्द का प्रथम बार प्रयोग अरबियों ने किया था। इसका आंसर होगा ए, अरबियों ने। साथ ही दोस्तों याद रखिएगा, परंपरा अनुसार दुष्यंत के पुत्र भारत के नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा। हिंद की जनता के संदर्भ में हिंद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग अरब अरबियों द्वारा किया गया था। यूनानियों ने इसे इंडिया कहा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति कौन था? अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज व्यक्ति रॉल्फ फिंच था। इसका आंसर होगा बी, रॉल्फ फिंच। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, रॉल्फ फिंच एक अंग्रेज व्यापारी और लंदन का यात्री था। वह जल्द से जल्द अंग्रेजी यात्रियों एवं व्यापारियों में से एक मेसोपोटामिया, फारस की खाड़ी, भारतीय उपमहाद्वीप और बंगाल का दौरा करने के लिए निकला था। रॉल्फ फिंच फतेहपुर सीकरी और आगरा पहुंचने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी था। इसने भारत के विभिन्न भागों में भ्रमण करते हुए अनेक स्थानों का अवलोकन किया तथा सोलहवीं सदी के भारतीय व्यापारिक तथा नगर केंद्रों के बारे में मूल्यवान विवरण प्रस्तुत किया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय कौन से नगर में कैद थे? शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय आगरा नगर में कैद थे। इसका आंसर का ए, आगरा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, शिवाजी मुगलों की कैद से भागने के समय आगरा के जयपुर भवन में कैद थे। शिवाजी को अंग्रेज ने सोलह सौ औरंगजेब ने सोलह सौ छाछठ ईस्वी में कैद कर लिया था। उन्होंने कई वर्ष औरंगजेब के मुगल साम्राज्य से संघर्ष किया। सन सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में रायगढ़ में उनका राज्य अभिषेक हुआ और इन्होंने पश्चिम भारत में मराठा साम्राज्य की नींव रखी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक कहलाता है? भारतीय जागृति का जनक राजा राम मोहन राय कहलाते हैं। इसका आंसर होगा सी, राजा राम मोहन राय। साथ ही दोस्तों ध्यान रखिएगा, राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का पिता, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत और भविष्य के मध्य सेतु, भारतीय राष्ट्रवाद का जनक, आधुनिक भारत का पिता तथा प्रथम आधुनिक पुरुष तथा युगदूत के नाम से जाना जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी? सर जेम्स आउटरम एवं डब्ल्यू टेलर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सर जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम बताया है। जॉन लॉरेंस और सीले के अनुसार यह केवल सैनिक विद्रोह था। थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें।